Hi everyone, welcome to the Teachers YouTube channel. आज हम हरियाणा gk के बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट PYQ भी देखेंगे और इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस भी देखेंगे। तो आपके लगभग यहाँ पर 50 लिखा है, लेकिन 50 से ऊपर ही लगभग आपके 100 क्वेश्चन से भी ज़्यादा वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट इस वीडियो में देखेंगे। तो आप जिस भी एग्जाम की तैयारी करें जहाँ पर हरियाणा gk आएगी, इस वीडियो को मिस मत करना। तो पहला प्रश्न है हमारा, रजिया बेगम सुल्तान का मकबरा हरियाणा में कहाँ पर है? तो कैथल में है। इसके साथ काफ़ी सारी एडिशनल इन्फॉर्मेशन, जैसे कि उनकी हत्या कब हुई, 1240 में। यह पहली मुस्लिम शासिका थी। इनके पति का नाम अल्तुनिया, जिनकी इनके साथ मृत्यु कर दी गई थी या इनकी उसकी हत्या कर दी गई थी, उनकी मृत्यु हो गई थी। देखिए, अगर एक बार यहाँ पर जो अगर आप साइड में देखोगे, एक अच्छी सी प्यारी सी तस्वीर दी गई है जो कि रजिया बेगम सुल्तान की है। एक बार इस स्टोरी को शुरू से समझते हैं। देखिए, आपके दो युद्ध होते हैं तराइन के, एक 1192 में और दूसरा 1191 में। जो 1100, यह दोनों युद्ध होते हैं मोहम्मद गोरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच। पहला युद्ध पृथ्वीराज चौहान जीत जाते हैं, जबकि दूसरा युद्ध पृथ्वीराज चौहान हार जाते हैं। तो दूसरा युद्ध जीतता है पृथ्वीराज चौहान को हराकर मोहम्मद गोरी। तो यह जो मोहम्मद गोरी होते हैं, इनका एक गुलाम होता है जिसका नाम होता है कुतुबुद्दीन ऐबक। यह, यह नाम याद रखिएगा, कुतुबुद्दीन ऐबक इनका नाम होता है। बिल्कुल ईजिली तरीके से कराऊंगा ताकि सबको याद रह जाए। कुतुबुद्दीन ऐबक इनका नाम होता है। और जो क्षेत्र वो जीतते हैं, क्योंकि अब मोहम्मद गोरी ने पृथ्वीराज चौहान को हरा दिया था, तो जितना भी पृथ्वीराज चौहान ने अब तक जितना उनका क्षेत्र था और भी क्षेत्र, तो वहाँ पर क्या होता है, वो तो हार जाते हैं। लेकिन मोहम्मद गोरी जब जीतते हैं तब वो कुछ टाइम के बाद भारत से बाहर चले जाते हैं, क्योंकि वो भारत से तो थे नहीं, यहाँ पर डायरेक्ट आक्रमण करना और ये सब चीज़ें उनका करना, लेकिन यहाँ पर वो छोड़ जाते हैं उनके गुलाम को। क्या नाम था? कुतुबुद्दीन ऐबक, गुलाम को। तो यही गुलाम आगे चलकर 1192 में तो हम है ही हैं, लेकिन 1206 में यही गुलाम गुलाम वंश की स्थापना कर देता है। तो अगर क्वेश्चन आ जाए कि गुलाम वंश की स्थापना किसने की, तब आपने, आपने आंसर देना है कुतुबुद्दीन ऐबक ने। कुतुबुद्दीन ऐबक किसका गुलाम था? मोहम्मद गोरी का। ठीक है, इसके बाद क्या होता है, 1210 में आते हैं। 1210 में क्या होता है, इनकी कुतुबुद्दीन ऐबक की, जिसने यह गुलाम वंश की स्थापना की थी, उनकी मृत्यु हो जाती है। तो 1210 में इल्तुतमिश गद्दी पर बैठते हैं और इल्तुतमिश 1236 तक गद्दी पर रहते हैं। तो उनकी ही लड़की होती है रजिया बेगम सुल्तान। उनके कुछ पुत्र भी होते हैं, लेकिन वो शायद गद्दी के लिए सुटेबल नहीं होते। तो क्या होता है, उनमें रजिया बेगम सुल्तान एकमात्र मतलब ऐसी लेडीज़ होती हैं जो गद्दी के लिए लगता है कि यह गद्दी संभाल सकती है, तो यह गद्दी पर बैठती हैं। इन्होंने बहुत सारे कार्य ऐसे भी किए जो कि लोगों को वहाँ उस टाइम पे, बारह सौ की बात कर रहे हैं, तो उस टाइम पे लगता था कि एक लेडीज़ होने के बाद यह कैसे कर सकती है, तो लोगों को यह चीज़ें काफ़ी पसंद नहीं आ रही थी, खासकर इनके भाइयों को ही पसंद नहीं आ रही थी। तो अगर पूछ ले जाए कि इनका शासनकाल कब रहा, तो बारह सौ छत्तीस में गद्दी पर बैठती हैं और बारह सौ चालीस में चार साल यह गद्दी पर रहती हैं। तो इसी दौरान बारह सौ चालीस में इनकी मृत्यु कर दी जाती है, मतलब इनकी हत्या कर दी जाती है और मृत्यु हो जाती है। अगर पूछ ले जाए मकबरा कहाँ पर है, कैथल में है। अब कैसी कंडीशन में है, बिल्कुल ख़राब झरझर हालात हैं उसके, पता भी नहीं चलता कि यहाँ पर कोई मकबरा है या कुछ और है। क्योंकि मैं कैथल से हूँ तो मैं काफ़ी बार विजिट मैंने उस रास्ते से किया है, देखा भी आते जाते, तो वहाँ पर बिल्कुल हालात ख़राब हैं। ठीक है, तो इतनी सारी जानकारी आपको पता होनी चाहिए। हाँ, इसके साथ साथ एक और पॉइंट नोट कर लेना, जो रजिया बेगम सुल्तान है उसका मकबरा एशिया का सबसे पहला मकबरा है, महिला मकबरा है। ठीक है, सबसे पहला महिला मकबरा किसका, रजिया बेगम सुल्तान का। और रजिया बेगम सुल्तान प्रथम महिला मुस्लिम शासिका थी। एक क्वेश्चन आपका यहाँ से बन जाता है, तो आपके आठ दस बारह क्वेश्चन बन जाते हैं, इनको राइट डाउन कर लीजिएगा या फिर जस्ट आप याद रख लीजिएगा। इसकी जो पीडीएफ है, सेम पीडीएफ आपको टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगी। इसके बाद बात करते हैं हम हरियाणा में लोकसभा की कितनी सीटें आरक्षित हैं। आरक्षित के ऊपर अगर बात करते हैं तो दो आरक्षित सीटें हैं। अगर हरियाणा में कुल सीटें के बारे में बात करें तो कुल दस सीट है किसकी, हरियाणा में लोकसभा की बात कर रहा हूँ मैं, तो लोकसभा की दस सीटें हैं, जिसमें से अंबाला और सिरसा यह दो सीट आरक्षित हैं। अगर बात करें लोकसभा की, लोकसभा के जो सदस्य होते हैं उनको हम क्या बोलते हैं, एमपी, यानी कि मेंबर ऑफ पार्लियामेंट। और जो आपके ये विधायक होते हैं हरियाणा के अंदर कितने हैं, नब्बे, तो इनको क्या बोलते हैं हम, एमएलए। भारत देश में लोकसभा की अधिकतम कितनी सीटें हैं, पाँच सौ बावन, पर चुनाव कितने पर होते हैं, पाँच सौ तैंतालीस पर होते हैं। अभी अभी की बात कर रहा हूँ मैं, तो आपको पता होना चाहिए। देखिए, जो सरकार बनती है लोकसभा बनाती है या फिर राज्यसभा, लोकसभा सरकार बनाती है। जो भी सरकार बनती है लोकसभा सदस्य ही सरकार बनाते हैं। और कितनी सीटें चाहिए, पाँच सौ तैंतालीस का फिफ्टी परसेंट से एक सीट ज़्यादा, पाँच सौ तैंतालीस का फिफ्टी परसेंट होता है पाँच सौ बहत्तर पॉइंट पाँच, तो इस वजह से पाँच सौ तिहत्तर, दो सौ तिहत्तर सीट चाहिए, फिफ्टी परसेंट से एक सीट ज़्यादा। सरकार का निर्माण कौन करते हैं, लोकसभा ही करती है, यानी कि लोकसभा के सदस्य ही सरकार का निर्माण करते हैं। जो लोकसभा है आपकी, जो आपकी पार्लियामेंट है, उसमें आपके दो सदन होते हैं, एक राज्यसभा, दूसरा आपका लोकसभा। जो आपका राज्यसभा है वह ऊपर का सदन होता है और जो आपका लोकसभा होता है वह आपका नीचे का सदन होता है। राज्यसभा ऊपर का, लोकसभा नीचे का। जो राज्यसभा है उसको कभी भी आप भंग नहीं कर सकते, यानी कि जो उसका कार्यकाल है वो फिक्स है। लेकिन लोकसभा को हम बीच में ही भंग कर सकते हैं। सरकारें बहुत बार टूटी भी हैं पहले भी, तो सरकार तोड़ना लोकसभा भंग ही हो जाता है।
लोकसभा सदस्य का कार्यकाल कितना होता है? पाँच साल। लेकिन अगर राज्यसभा का सदस्य का पूछ लिया जाए तो आपका छः साल हो जाता है। लोकसभा सदस्य का चुनाव हम आम नागरिक करते हैं। जब आप वोट डालते हो किसके लिए कि हमें प्रधानमंत्री बनाना है, अब कि हम सरकार का निर्माण कर रहे हैं, क्योंकि भारत एक लोकतांत्रिक देश है, तो हम लोकसभा के सदस्य चुनते हैं और जितने ज़्यादा किसी एक पार्टी के सदस्य चुने जाते हैं तो उसी पार्टी की सरकार बनती है। लेकिन हम राज्यसभा के सदस्यों को नहीं चुन सकते क्योंकि इनके लिए कोई वोटिंग नहीं होती। इनको जो जो सदस्य होते हैं जैसे कि लोकसभा के विधायक, यही वोटिंग करते हैं इनके लिए और यही किसी सदस्य को चुनते हैं, लेकिन हम नहीं चुन सकते। अगर लोकसभा के सदस्य की एज की बात कर ली जाए इलेक्शन लड़ने के लिए तो आपकी कम से कम पच्चीस साल होनी चाहिए। यानी कि आपकी एमएलए जो हरियाणा के अगर अंदर बात करूँ मैं स्पेशल बनने के लिए उसकी भी पच्चीस, अगर आपको एमपी बनना है तो उसके लिए भी पच्चीस, एमपी किसका? लोकसभा का। अगर आपको प्रधानमंत्री बनना है तब भी आपको पच्चीस साल का कम से कम होना बहुत ज़रूरी है। अगर हम बात करें राज्यसभा की तो राज्यसभा को आपके लिए तीस साल का होना बहुत ज़रूरी है। राज्यसभा सदस्य बनने के लिए आपको तीस साल होना आपकी एज बहुत ज़रूरी है। अगर मैं बात करूँ प्रधानमंत्री बनने के लिए तो प्रधानमंत्री बनने के लिए आपको 25 साल आपकी मिनिमम उम्र होनी चाहिए। क्या प्रधानमंत्री सिर्फ लोकसभा से ही बन सकते हैं? नहीं, प्रधानमंत्री राज्यसभा से भी बन सकते हैं। लेकिन सर राज्यसभा से कैसे बन सकते हैं? देखिए, मान के चलिए कि एक पार्टी है जिसका नाम है ए, ठीक है, और एक पार्टी है जिसका नाम है बी। तो जो ए पार्टी है और एक बी पार्टी है, तो इनका कोई ना कोई मुखिया भी होगा। तो मान के चलिए जो ए पार्टी का मुखिया है वह खुद की सीट लोकसभा में हार जाता है, ठीक है, लेकिन क्या है उसकी पार्टी बहुमत से ज़्यादा सीट प्राप्त कर लेती है। तो क्या होगा, अब सरकार तो बन जाएगी, लेकिन यह मुखिया कैसे बनेगा, क्योंकि यह तो सदस्य है ही नहीं। अगर वह राज्यसभा का सदस्य हो या फिर बाद में सदस्य बना भी दिया जाता है तब भी क्या होगा, वह सदस्य बन सकता है, यह वह मुख्य वह प्रधानमंत्री बन सकता है। लेकिन उसके लिए शर्त यही होगी कि उसको अगले छः महीने के अंदर लोकसभा का एक सीट जीतनी पड़ेगी, लोकसभा की एक सीट जीतनी पड़ेगी। अगर मैं बात करूँ मुख्यमंत्री की, जो कि हरियाणा किसी भी प्रदेश के अंदर आप मान सकते हैं, तो उसके लिए भी कम से कम 25 साल का आपको होना ज़रूरी है। अगर मैं बात करूँ राष्ट्रपति की, तो राष्ट्रपति के लिए आपको 35 साल की एक मिनिमम उम्र रखी गई है और राज्यपाल के लिए उसके लिए भी 35 साल उम्र रखी गई है। तो यह जो एज का क्राइटेरिया है यह भी आपको पता होना बहुत ज़रूरी है। चलिए अगर मैं बात करूं अब लोकसभा की, लोकसभा और राज्यसभा जो यह दो सदन है हमारे, यह किसके सदन है? संसद के। जो यह दो सदन होंगे भारत के अंदर, यह किस संविधान से लिया गया है? तो यह यूके, यूके के संविधान से डायरेक्ट हमने ऐसा ही उठाया, क्योंकि वहाँ पर भी अपर हाउस है जिसको हम क्या बोलते हैं, राज्यसभा यहाँ पर, और जो लोअर हाउस है उसको हम लोकसभा सॉरी राज्यसभा बोलते हैं। तो इतनी बातें हमें पता होनी बहुत ज़रूरी है। अगर इसके साथ साथ हम बात करते हैं हरियाणा में, पाँच राज्यसभा सदस्य चुने जा सकते हैं। मैं अगर आपसे पूछ लूँ कि सीट कितनी है, यहाँ पर सीट काउंट नहीं होती, यहाँ पर सदस्य होते हैं। ध्यान दीजिएगा, लोकसभा की सीटें होती हैं लेकिन राज्यसभा की सीटें नहीं होती। राज्यसभा के सदस्य चुने जा सकते हैं। राज्यसभा के जैसे मैं कहूँ कि 250 मैक्सिमम सदस्य चुने जा सकते हैं, तो अभी 245 सदस्य चुने जा चुके हैं अभी, ठीक है। तो यह सदस्य आपके चुने जा सकते हैं, यह पर सीट नहीं है, क्योंकि सीट का क्या मतलब होगा, सीट के लिए फिर हमें कोई ना कोई आपका एक प्लेस का नाम देना पड़ेगा। जैसे ये लोकसभा की हरियाणा के अंदर दस सीटें हैं, सिरसा, अम्बाला, तो कुरुक्षेत्र, हमें इस प्रकार से उनके नाम दे दिए, लेकिन राज्यसभा की कोई भी ऐसी सीट नहीं, जस्ट ऐसा आएगा कि हरियाणा से पाँच सदस्य चुने जाएंगे, ठीक है। इसके साथ साथ अगर हम बात करते हैं हरियाणा के विधानसभा के अंदर अभी हाल फिलहाल नब्बे सीटें हैं, लेकिन अगर हम स्टार्टिंग की बात करते हैं सन उन्नीस सौ छियासठ की, उन्नीस सौ छियासठ में जब पंजाब से हरियाणा अलग हुआ था तो उस टाइम पे हमारे पास जस्ट 54 सीट्स थी और उन 54 में से भी 10 यानी कि 10 आरक्षित सीटें थी। रिजर्वेशन उस टाइम कितनी सीटों पर था, 10 सीटों पर, और आज कितनी सीटों पर है, 17 सीटों पर, और अभी वर्तमान में कितनी है हमारी, 90 सीटें। लेकिन अगर क्वेश्चन आ जाए कि जो अभी वर्तमान में 90 सीटें हैं, यह 90 सीटें कब बनाई गई थी या कब बढ़ाई गई थी, तो आपको ध्यान रखना है उन्नीस सौ सतहत्तर। एक बार पूरा डेटा मैं आपको बता भी देता हूं ताकि आपको अच्छे तरीके से यह चीज़ें याद रह सके। तो ध्यान दीजिए, उन्नीस सौ छियासठ में एक बार हम चलते हैं। उन्नीस सौ छियासठ में हमारे पास चौवन सीटें थी, चौवन में से दस सीटें आरक्षित थी, और इससे ही अगले साल यानी उन्नीस सौ सतासठ में यह सीटें बढ़ाकर इक्यावन कर दी गई और उन्नीस सौ उन्नीस सौ सतहत्तर में यह सीटें नब्बे कर दी गई और इसमें से सत्रह सीटें आरक्षित हैं। तो यह जो डेटा है उन्नीस सौ सतहत्तर वाला, यह लगभग लगभग आपके अड़तालीस पचास साल हो चुके हैं। अभी दो हज़ार छब्बीस में परिसमन होगा तो अप्रोक्स आपके उनचास साल हो जाएंगे। तो आपको ध्यान रखना है कि यह डेटा सेम का सेम है। तो उन्नीस सौ सतहत्तर में बढ़ाई गई थी सीटें। यह आपकी संसद है। अच्छा, संसद का अगर क्वेश्चन आ जाए, एक पुरानी संसद है, एक नई संसद है। जो पुरानी संसद, जो आपकी संसद है वह है आपकी वृत्ताकार, और जो आपकी नई संसद है वह है आपकी त्रिकोणीय, मतलब कि तीन कोने आप इस प्रकार से मान सकते हैं। तो यह क्वेश्चन पूछा ही जाएगा, किसी भी एग्जाम में पूछा जाए। मैं आपसे यह तो नहीं कहूँगा कि आपके एग्जाम में पूछा जाएगा, क्योंकि किसी भी एग्जाम्स में यह पूछा जा सकता है। चलिए, इसके साथ साथ काफ़ी एक आपका टॉपिक भी मैं साथ साथ कवर करवा दूंगा यहाँ से। आ, उत्तरी हरियाणा में कितनी नदियाँ प्रवेश करती हैं, उत्तरी हरियाणा से कितनी नदियाँ हरियाणा के अंदर प्रवेश करती हैं, यह पूरा का पूरा आपका टॉपिक भी कवर करवा दूंगा और कभी आप भूलोगे भी नहीं। यहाँ पर एक तस्वीर दी गई है जो कि गंगे माता जी की है। तो नदी सबसे बड़ी भारत की कौन सी है, गंगे माता। उसकी लंबाई कितनी है, पच्चीस सौ पच्चीस किलोमीटर, ठीक है। लेकिन हम बात करें हरियाणा की, तो हरियाणा के अंदर दो स्थानों से नदियां प्रवेश करती हैं, एक है आपका उत्तर से और दूसरा है आपका दक्षिण से। उत्तर मतलब कि जो आपकी शिवालिक की पहाड़ियां हैं इस तरफ से, और दूसरा जो आपकी अरावली रेंज है इस तरफ से।
क्योंकि मोस्टली नदियाँ कहाँ से प्रवेश करती हैं? पहाड़ी पर्वत ऐसे स्थानों से प्रवेश करती हैं। तो हम स्टार्टिंग में बात करते हैं उत्तरी हरियाणा की। उत्तरी हरियाणा में लगभग जो नदियाँ हैं, पांच मुख्य नदियाँ हैं आपकी। कौन कौन सी हैं आपकी, तो ध्यान दीजिएगा, आपकी तीन नदियाँ आपकी पंचकूला और अम्बाला से प्रवेश करती हैं और दो नदियां आपकी स्पेशली यमुनानगर से प्रवेश करती है। यमुनानगर से एक तो आपकी यमुना नदी होगी, क्योंकि नाम ही राइमिंग कर रहा है तो आपको पता भी होगा। दूसरी सरस्वती नदी। खास बात आपको क्या याद रखनी है, जो ये सरस्वती नदी है, इस सरस्वती नदी का जीर्णोद्धार पर काफ़ी ज़ोरों शोर से काम चल रहा है, क्योंकि विलुप्त भी हो गई थी सरस्वती नदी, तो जीर्णोद्धार है ना, मतलब कि दोबारा से इसको खोदा जा रहा है। मुगलावली गांव जो कि आपका यमुनानगर के अंदर ही है, तो उस पर भी काफ़ी टाइम खुदाई चलती रही और अभी लगभग लगभग यह दोबारा से अस्तित्व में आ चुकी है। सबसे प्राचीन नदी अगर पूछ ली जाए तब आपकी ये सरस्वती नदी ही रहेगा। दूसरी कौन सी है आपकी यमुना नदी, यह भी आपके यमुनानगर से निकलती है। अगर मैं बात करता हूँ पंचकूला से, तो पंचकूला से आपकी टांगरी और घग्गर नदी कन्फर्म निकलती है। जो आपका अम्बाला है, अम्बाला से आपका आपकी मारकंडा नदी निकलती है, लेकिन मारकंडा के अंदर ही टांगरी नदी भी आ गई, यह एक दूसरे में मिल जाते हैं। कहाँ पर? आपकी अम्बाला के आसपास ही, ठीक है। आ, तो यह अभी आगे इसके पूरा का पूरा हम इस टॉपिक को कवर करेंगे। इससे आगे आ, एक क्वेश्चन है यहाँ पर रहेगा कि यहाँ पर मैंने लिख भी रखा है, तो इसके बाद ही हम इस टॉपिक को कर, कवर करेंगे। उससे पहले एक क्वेश्चन और आ जाता है कि 2011 की जनगणना के अनुसार क्षेत्रफल की नज़र से हरियाणा का कौन सा स्थान है, किसमें? पूरे भारत में। तो दो चीज़ें हैं, एक तो आपका क्षेत्रफल की नज़र से अगर हरियाणा की बात करूँ मैं, और एक आपका जनसंख्या की नज़र से, तो दोनों के लिए एक ट्रिक है, ध्यान दीजिएगा। एक होती है लड़की जिसके लिए शादी की एज रखी गई है अट्ठारह, एक है लड़का जिसकी शादी की एज रखी गई है इक्कीस। जो लड़की है उनका जनसंख्या को आगे बढ़ाने के लिए, अपने जो वंशज है उसको आगे बढ़ाने के लिए एक अहम योगदान है। तो 18 को आप वहाँ से याद रखेंगे जनसंख्या से, कि जनसंख्या और लड़की इन दोनों को रिलेट कर कर पढ़ेंगे, उसकी एज कितनी है 18 साल। और जो लड़का है, लड़का को बेसिकली जो आपकी प्रॉपर्टी है, आपके खेत हैं, ज़मीन है, वह उनका पूरा पूरा काम संभालता है, ठीक है। तो क्षेत्रफल की नज़र से देखा जाए तो 21वां स्थान, तो क्योंकि इसकी 21 साल की एज है, लड़का है, क्षेत्रफल यानी कि आपकी प्रॉपर्टी से संबंधित रहेगा तो 21 साल। जनसंख्या की नज़र से देख ले तो लड़की है 18 साल। तो दो पॉइंट्स हैं जिनको आप हमेशा याद रख सकते हो 2011 की जनगणना के अनुसार। अगर मैं बात करूं कि भारत की कुल आबादी का हरियाणा में कितने प्रतिशत आबादी निवास करती है 2011 की डेटा के अनुसार, तो आपका रहेगा 2.09 प्रतिशत। क्या सिर्फ सर इतनी ही जनसंख्या है? हाँ, 2011 के डेटा के अनुसार इतनी ही जनसंख्या हरियाणा में प्रवेश कर आ, निवास करते हैं। अब कितनी हो गई सर? लगभग अब तीन करोड़ के आसपास जा चुकी है हरियाणा की स्पेशली मैं बात करूँ तो।
आगे बात करते हैं कि भारत के कुल क्षेत्रफल का हरियाणा में कितना प्रतिशत है, तो एक दशमलव तीन चार प्रतिशत है। ध्यान दीजिएगा, दोबारा से बता देता हूँ, एक दशमलव तीन चार प्रतिशत है। क्या सर हरियाणा इतना छोटा है? हाँ, लगभग डेढ़ प्रतिशत से भी कम है। तो हरियाणा के अंदर एक दशमलव तीन चार प्रतिशत है पूरे भारत का हिस्सा। अगर पंजाब से जब अलग अलग हुआ था उस टाइम की बात करें कि पंजाब और हरियाणा इन दोनों के पास कुल मिलाकर जो क्षेत्र था उसमें से हरियाणा को कितना मिला, तो लगभग लगभग चौंतीस प्रतिशत हिस्सा हमें मिला था। तो लगभग पैंसठ दशमलव कुछ प्रतिशत रहा था किसके पास, पंजाब के पास। तो इसी वजह से पंजाब को बड़ा भाई बोलते हैं, क्योंकि पंजाब तो ऑलरेडी एग्जिस्ट करता था। तो उसके बाद हरियाणा का जन्म होता है। कब, उन्नीस सौ छियासठ की मैं बात कर रहा हूँ। हरियाणा के क्षेत्रफल की बात करता हूँ तो चौवालीस हज़ार दो सौ बारह वर्ग किलोमीटर कब था, उन्नीस सौ छियासठ में। आज कितना है, आज भी इतना ही है। सबसे बड़ा अगर जिले की बात करें, 2011 का पूरा डेटा यहाँ पर करवा देता हूँ, तो सिरसा सबसे बड़ा जिला है। कब, 2011 में। किस कितना है सर इसका क्षेत्रफल, बयालीस सौ सत्तर वर्ग किलोमीटर। सिरसा जो कि बिल्कुल आपका पंजाब को भी टच करता है और आपका राजस्थान को भी टच करता है। और घग्गर नदी कहाँ से एग्जिट, एग्जिट, एग्जिट करती है हरियाणा से, सिरसा नदी से। घग्गर नदी प्रवेश कहाँ से करती है, पंचकूला से। बाहर कहाँ से निकलती है, सिरसा नदी से। फिर राजस्थान की तरफ चली जाती है, तो वही सिरसा जिला। और यहाँ पर एक ओटू नामक बांध भी बनाया गया है जो कि अभी हम आगे देखेंगे। तो वही सिरसा जिला जहाँ पर सिख समुदाय सबसे ज़्यादा है, वही सिरसा जिला जो आपके गेहूँ के लिए सबसे ज़्यादा, यहाँ पर गेहूँ सबसे ज़्यादा उत्पादन में सबसे अधिक होती है, तो वही सिरसा जिला है ये। और हाँ, एक करंट का क्वेश्चन और कर लो, गुरुविंदर, यह नाम आपको ध्यान रखना है कि गुरुविंदर एक इंसान है जिनको अभी पद्मश्री मिला है। हरियाणा से कितने व्यक्तियों को पद्मश्री मिला है, चार व्यक्तियों को मिला है दो हज़ार चौबीस में। तो इनमें से एक इंसान सिरसा से आपका, जिसका नाम है गुरुविंदर, और इनको समाज सेवा करने के लिए या सामाजिक क्षेत्र में पद्मश्री अवार्ड मिला है। अभी हरियाणा से कितने लोगों को मिला है, चार लोगों को, तो जिसमें से गुरविंदर एक हैं। ठीक है, इसी वीडियो में मैं आपको चारों भी करवा दूंगा, आप टेंशन मत लो, कुछ टॉपिक्स करंट अफेयर के भी कर लेंगे। तो चार लोग हैं, चार में से एक है गुरुविंदर। याद कैसे रखोगे कि सर देखिए गुरुविंदर, इसमें गुरविंदर नाम है एक्चुअल में उनका, गुरुविंदर में गुरु वर्ड पकड़ लीजिए, गुरु, और गुरु कहाँ पर है आपके, सिख समुदाय के अंदर है। तो सिरसा में सिख समुदाय ही तो सबसे ज़्यादा है, तो गुरविंदर का संबंध हो गया सिख समुदाय यानी कि सिरसा से, और इनको सामाजिक क्षेत्र में मिला है। याद कैसे रखोगे कि गुरु, गुरु वर्ड पकड़ा है, जो गुरु का काम क्या होता है, समाज की भलाई करना, तो सामाजिक क्षेत्र में इनको मिला है। अगर मैं भारत की बात करूं, हरियाणा से हमने देख लिया सिरसा जिला सबसे बड़ा है क्षेत्रफल में। अगर भारत की बात करते तो भारत में राजस्थान सबसे बड़ा राज्य है। अगर सबसे छोटे ज़िले की बात करता हूं तो वह फरीदाबाद है हरियाणा के अंदर, जस्ट सात सौ इकतालीस वर्ग किलोमीटर में है। अगर भारत की बात करता हूं तो भारत का जो गोवा है वह आपका सबसे छोटा राज्य है। जो गोवा का क्षेत्रफल है सैंतीस सौ दो वर्ग किलोमीटर, वह हमारे सिरसा से भी छोटा है। तो इस प्रकार से आप ध्यान रख सकते हैं।
अगर जनसंख्या की बात करता हूँ कि जनसंख्या में सबसे आपका जो बड़ा जिला है वह कौन सा है? फरीदाबाद। अरे सर फरीदाबाद तो क्षेत्रफल में सबसे छोटा है, यानी कि आप इसको ऐसे देखिए कि सबसे छोटा जिला यानी कि एक घर है बिल्कुल छोटा है और उसमें सबसे ज़्यादा इंसान रहते हैं, तो उनको जगह कितनी मिलेगी? बिल्कुल थोड़ी थोड़ी मिलेगी, शायद सो भी ना पाए, खड़े होकर ही रात काटने पड़े। तो इस प्रकार से याद रख सकते हैं। अगर भारत की बात करूँ सबसे बड़ा जनसंख्या में उत्तर प्रदेश, सबसे छोटा जिला जनसंख्या की अगर बात करते हैं तो पंचकूला, जो कि आपका ट्राई सिटी है, नहरों की नगरी है, एच एम टी घड़ी के लिए भी फेमस है। कहाँ पर है आपका? ये चंडीगढ़ के साथ लगता है, हमारा उत्तर का जिला है और चंडीगढ़ को हमारे सिर्फ हरियाणा का एक ही जिला लगता है, कौन सा? पंचकूला। पंचकूला के अंदर आपका एच एस एस सी का ऑफिस भी है, आपका हाउसिंग बोर्ड का ऑफिस भी है और आपका एच पी एस सी का ऑफिस भी है। तो इतनी हाँ, घग्गर नदी, टांगरी नदी है, यह नदियाँ हैं जो यहीं से प्रवेश करती हैं। आपका मोरनी हिल्स यहीं पर है, जो आपकी शिवालिक की रेंज है और 1514 मीटर उसका सबसे ऊंची चोटी है। भारत की अगर मैं बात करता हूँ, भारत का सिक्किम राज्य जो है सबसे छोटा है किसमें? जनसंख्या में। तो जनसंख्या याद कैसे रखोगे? देखिए सबसे कम यानी सबसे कम जनसंख्या किसकी है? सिक्किम की। कैसे याद रखोगे? बचपन में जाइए, हमारे मम्मी पापा हमें बिल्कुल जैसे कि चार भाई बहन हैं तो जब सिक्के देंगे, सिक्के ही देते थे मोस्टली उस टाइम पे, तो बहुत कम कम सिक्के देते थे कि किसी को मतलब एक एक सिक एक एक ही सिक्का देते थे। तो पड़ोस के आ, देखते थे कि यार तुमको कितने मिले हैं, वो बोलते अरे भाई मुझे तीन सिक्के मिले हैं, लेकिन हमें इतना कम क्यों? क्योंकि भाई आप चार लोग हो। तो वहाँ से आप याद रख सकते हो। सबसे अधिक जनसंख्या घनत्व फरीदाबाद, हम याद कैसे रखेंगे? वही अगेन, एक गाँव में एक घर है, ठीक है, उसका क्षेत्र यानी कि वह बहुत छोटा है, फरीदाबाद है ना, उसके अंदर इंसान सबसे ज़्यादा है, तो वह खड़े होकर ही रात काटेंगे, मतलब कि स्पेस नहीं मिलेगा। तो उसी प्रकार से अब याद रख सकते हैं कि जनसंख्या घनत्व कितना है फरीदाबाद का, चौबीस सौ बयालीस, ठीक है। और अगर भारत की बात करूँ तो भारत में रहेगा बिहार, बिहार का रहेगा जनसंख्या घनत्व सबसे ज़्यादा एक हज़ार एक सौ छः, ठीक है। इसके बाद मैं बात करता हूँ कि सबसे कम जनसंख्या घनत्व सिरसा का रहेगा, वही सिरसा जिसका क्षेत्रफल सबसे ज़्यादा है, यानी सिरसा वैसे भी खुला डुला है और इसके अंदर इंसान भी कम रहते हैं, तो इसी वजह से 303 है। और भारत के लेवल पे बात करता हूँ तो मैं इंडिया के लेवल पे, तो अरुणाचल प्रदेश ऐसा राज्य है जिसमें सिर्फ 17 ही क्या है उसका जनसंख्या घनत्व है, तो याद रख सकते हैं आप। इसके बाद हम बात करते हैं कि हरियाणा का जनसंख्या घनत्व कितना है, पाँच सौ तिहत्तर वर्ग किलोमीटर प्रति व्यक्ति, और यहाँ पर कितना है इसका तीन सौ बयासी भारत की अगर मैं बात करता हूँ तो दोनों डेटा आपको याद रख लेने हैं। 2011 के जो डेटा है उसके अनुसार हरियाणा के अंदर कितने ज़िले थे, 21 ज़िले थे, और भारत में कितने राज्य थे, उनतीस राज्य और सात केंद्र शासित प्रदेश, क्योंकि इनके साथ छेड़छाड़ हुई है। अभी कितने हैं, 28 राज्य और आठ केंद्र शासित प्रदेश। वहीं पर मैं जिलों की बात करता हूँ तो जिला एक और बढ़ गया, अभी कितने हो गए, बाईस। तो कौन सा जिला बढ़ा है सर, चरखी दादरी। अच्छा सर किससे निकाला गया चरखी दादरी को? भाई चरखी दादरी को निकाला गया आपका भिवानी से। अरे सर भिवानी कब बना था?
भिवानी बना था आपका 22 दिसंबर 1972 को। ध्यान दीजिएगा 22 दिसंबर, डेट्स याद कर लीजिएगा क्योंकि यह क्या पता डायरेक्टली क्वेश्चन आ जाए। 1972 को आपका बना था सर। पहले भिवानी बना, फिर इससे अलग चरखी दादरी निकाल दिया, लेकिन भिवानी किससे अलग हुआ था? तो आपका हिसार से निकाला गया था। किसको? भिवानी को। ठीक है, तो इतनी बातें आपको पता होनी चाहिए। हाँ, ये जो डेट्स वगैरह हैं इसके लिए पहले ही वीडियो बना रखी है। हरियाणा का एक फुल फ्री कोर्स है, प्लेलिस्ट में अगर आप देखोगे तो उसमें आपको नंबर दो की वीडियो मिलेगी और ट्रिक भी करवा रखी है, तो टेंशन मत लिया करो, सब कुछ अवेलेबल है। हाँ चलिए आगे बढ़ने से पहले आपको यह बता दूं कि आप टेलीग्राम ग्रुप को ज़रूर ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि काफ़ी सारे कैंडिडेट के हर दिन मैसेज आते हैं कि सर आपका टेलीग्राम शो नहीं हो रहा। तो दो तरीके हैं जिससे आप टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हो। कौन कौन से? पहला तरीका कि आप डिस्क्रिप्शन में जाइए, सबसे ऊपर आपको लिंक मिलेगा टेलीग्राम का, वहाँ से ज्वाइन कर लीजिए। दूसरा तरीका, the Teachers zero two, यह सर्च करते ही आपको एक जो चैनल मिलेगा वह हमारा ही ऑफिशियल चैनल है। हर दिन इसके अंदर क्या क्या आता है सर? पीडीएफ प्रोवाइड करवाई जाती हैं आपको, जो भी इंपॉर्टेंट वीडियोज़ होते हैं उनके लिंक शेयर किए जाते हैं और टाइम टाइम पर जो भी अपडेट्स होती हैं, जैसे कि हाल फिलहाल HTET कैंसिल हो गया उसकी अपडेट्स, कब होगा उसकी अपडेट्स, और जितनी वैकेंसीज है उनकी अपडेट, सीईटी वगैरह जो भी है तो उनकी अपडेट्स। ओके सर, इसके साथ साथ अगर मैं बात करता हूँ कि भारत के राष्ट्रीय प्रतीक, यहाँ पर ध्वज है हमारा, भारत के राष्ट्रीय प्रतीक और हरियाणा के राज्य प्रतीक, राज्य के प्रतीक, तो इन दोनों के ऊपर बहुत ज़बरदस्त तरीके से इतनी शानदार वीडियो अपलोड कर रखी है कि साथ साथ में आपको तस्वीरें देखने को मिलेंगी और एक ऑफिशियली बिल्कुल अच्छा कंटेंट दस बारह पंद्रह मिनट की होगी, लेकिन देख लेनी चाहिए। जैसे कि हमारे राज्य की है पशु, राज्य पशु, पक्षी, आपके वृक्ष, आपके मिठाई, पोशाक, सब कुछ है उसके अंदर और I think आप सबको ही देखनी चाहिए। तो वो वीडियो कहाँ पे मिलेगी सर? वो भी आपको हमारी सीरीज में ही मिल जाएगी, ठीक है, उसको देख लीजिएगा। अब बात करता हूँ मैं हरियाणा की जो सर्वाधिक लंबाई वाली नदी है वह कौन सी है? यमुना नदी है सर, 320 किलोमीटर बहती है, ठीक है। लेकिन आपकी उत्तरी हरियाणा की जितनी भी नदियाँ हैं वह सभी करवा दूंगा। सबसे पहले हम इसी इशू को देख लेते हैं, किसको? यमुना नदी को। तो यमुना नदी कहाँ पर बहती है हरियाणा में? हरियाणा और उत्तर प्रदेश, इन दोनों राज्यों के बीच बहती है। कितना सर? लगभग 320 किलोमीटर, ठीक है। जो यह आपकी यमुना नदी है वह गंगा नदी की सबसे बड़ी सहायक नदी है। एक पॉइंट आपका यह भी बन जाता है। अरे सर गंगा नदी की लंबाई तो बता दीजिए भाई, पच्चीस पच्चीस, दो बार पच्चीस पच्चीस लिख दीजिए, पच्चीस सौ पच्चीस किलोमीटर है, ठीक है सर। इसके बाद बात करते हैं यमुना नदी का उद्गम स्थल, यह निकलती कहाँ से? तो ध्यान दीजिएगा उत्तराखंड राज्य है और उसकी जो यमुनोत्री हिमनद है, जो एक आपका हिमनद है, जो आपका बर्फ़ का पहाड़ है, वहाँ से यह निकलती है यमुनोत्री से, ठीक है। और यह कितनी ऊंचाई से निकलती है सर? तिरसठ सौ सोलह किलोमीटर, सोलह मीटर, किलोमीटर नहीं सोलह मीटर, तिरसठ सोलह मीटर, इतनी ऊंचाई से निकलती है, ठीक है सर। हरियाणा में कहाँ से प्रवेश करती है? यह है आपका आ, यह रहा चौथा पॉइंट। हरियाणा के जो यमुनानगर है, यह भी नहीं है एक्चुअल में, ये पांचवा पॉइंट पढ़िए एक बार पहले। जो हरियाणा में, अरे कहाँ चला गया, चलिए मैं वैसे ही बता देता हूँ कि जो हरियाणा का यमुनानगर है, हरियाणा के यमुनानगर से यह प्रवेश करती है। कौन प्रवेश करती है सर आपकी? यह रहा आ, यमुना नदी, ठीक है। हरियाणा का जो यमुनानगर है और इसी वजह से यमुनानगर का नाम यमुना नदी के नाम पर ही इसका नाम रखा गया है, ठीक है सर। अगर मैं बात करता हूँ कि हरियाणा की जो यह नदी है, यह उत्तर प्रदेश और हरियाणा इन दोनों की सीमा के ठीक ऊपर को बहती है, यानी बीच को बहती है और लगभग 320 किलोमीटर तक यह बहती है, ठीक है सर। एक एक पॉइंट, एक एक क्वेश्चन यहाँ से यहाँ से पूछा जा सकता है, तो हल्के में मत लीजिएगा। पीडीएफ आपको टेलीग्राम ग्रुप पर ही मिल जाएगी। जो यमुनानगर, देखिए यमुनानगर के बाद आता है वैसे तो कुरुक्षेत्र, लेकिन कुरुक्षेत्र में यह नदी नहीं आती, ये इतनी बात आपको पता होनी चाहिए। कुरुक्षेत्र के बाद सीधा करनाल, फिर पानीपत, फिर सोनीपत, सोनीपत के बाद यह आपकी दिल्ली जाते हैं और दिल्ली से फिर फरीदाबाद। फिर क्या करती है ये, हरियाणा से उत्तर प्रदेश का जो एक अलीगढ़ जिला है तो वहाँ पर यह चली जाती है। मतलब यूपी में कहाँ से घुसती है, अलीपुर, जो आपका अलीगढ़ जो आपका यूपी का जिला है वहाँ से घुसती है, ठीक है। यमुना नदी की सबसे बड़ी सहायक नदी, सहायक नदी आपकी कौन सी है, सोम्बा और पथराला। मैं यमुना नदी की बात कर रहा हूँ, अगर गंगा नदी की सबसे बड़ी सहायक नदी पूछ ले तो आपकी यमुना नदी जो कि हरियाणा में बहती है, लेकिन यमुना नदी की सबसे बड़ी सहायक नदी सोम्बा और पथराला है। ये नदियाँ हिमाचल प्रदेश के सिरमौर जिले से निकलती है। जो ये सिरमौर जिला है इसमें से काफ़ी नदियाँ निकल के हरियाणा में प्रवेश करती है। एक पॉइंट आपका यह भी बन जाता है। तो मोहर माजरा नामक एक स्थान है जिसमें ये दोनों नदियाँ इसमें शामिल हो जाती हैं। गंगा नदी की हमने लंबाई देख ली। यह जो नदी है आपकी बारहमासी नदी है, मतलब कि बारह महीने इसमें लगभग पानी रहता ही है, क्योंकि भाई पहाड़ों से पानी आ रहा है, यह तो है नहीं कि ये जब बारिश होगी तभी आएगा। इसके बाद हम बात करते हैं सरस्वती नदी की, जो कि आपकी लगभग सबसे प्राचीन नदी है, जो आपकी वैदिक सभ्यता है इसी के किनारे वह पनपी है, इसी के किनारे फली फूली है। ऋग्वेद में इस नदी का बहुत बार आ, वर्णन हुआ है किसका, सरस्वती नदी का, और इसको ऋग्वेद में बलशाली और वेगवती नदी के नाम से जाना जाता है। सरस्वती नदी हिमाचल प्रदेश की सिरमौर, अगेन सिरमौर आ गया, यहाँ से निकलती है और हरियाणा के यमुनानगर के आदि बद्री, आदि बद्री जो ये पॉइंट है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, यहाँ से यह प्रवेश करती है हरियाणा के अंदर, यानी कि यमुनानगर से यह नदी प्रवेश करती है और यमुनानगर से ही हमारी यमुना नदी प्रवेश करती है। इसके बाद हम बात करते हैं घग्गर नदी की। तो घग्गर नदी भी सिरमौर जिले से निकलती है और डगसाई नामक एक स्थान है, यह वहाँ से निकलती है। लेकिन हरियाणा के यह कालका, कालका कहाँ पर आपका पंचकूला में, तो वहाँ से प्रवेश करती है और पंचकूला से यह चलकर फिर आपकी डायरेक्ट ऊपर ऊपर यह, और वैसे यह पंजाब में भी जाती है और दोबारा यह हरियाणा में आ जाती है। तब आपकी यह पंचकूला से डायरेक्ट आपकी कहाँ पर जाती है? अगर हम आखिरी ज़िले की बात करें, ही, हमारा सिरसा रहेगा और फिर सिरसा से राजस्थान के जो हनुमानगढ़ है जो कि हरियाणा को लगता है, वहाँ पर यह इसका अस्तित्व खो देती है। दो सौ इक्यानवे किलोमीटर। तो उसके बाद सेकंड लार्जेस्ट नदी कौन सी हो गई? पहली कौन सी है? यमुना नदी, कितना? 320 किलोमीटर। और यह कितना? तीन सौ दो सौ इक्यानवे किलोमीटर घग्गर नदी। तो घग्गर नदी को झरझरा या झाझरा और कौशल्या नदी भी कहा जाता है, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट। और जिसमें छोटे छोटे नाले आकर मिलते हैं उनको हम चो कहते हैं, चो। यह क्वेश्चन पूछा गया है, सीरियसली इसको थोड़ा सा लीजिएगा। और नैली, नैली नामक बाढ़ के आ, का निर्माण करती है बाढ़ के मैदान का कौन? नैली। नैली कौन? घग्गर नदी। सिरसा में एक बांध बनाया गया है, ओटू आ, नामक यहाँ पर बैराज बनाया गया है। तो कहाँ पर है ये? सिरसा में है ये, ओटू नामक स्थान पर। इसके बाद मारकंडा अगर हम नदी की बात करें तो इसका प्राचीन नाम क्या है? अरुणा। तो यह तो पहला ही क्वेश्चन बन गया, बन गया। हिमाचल प्रदेश की जो शिवालिक की पहाड़ियाँ हैं, यहाँ पर धरतीधर श्रेणियाँ हैं इसकी एक, इसमें से यह निकलती है और हरियाणा के अम्बाला से प्रवेश करती है, ठीक है। और इसके बाद हम बात करते हैं टांगरी नदी की। तो टांगरी नदी पंचकूला की मोरनी हिल से निकलती है और यह मारकंडा में ही मिल जाती है। कहाँ पर? अम्बाला के अंदर। और इस नदी की सहायक जो मुख्य नदी है वह बलियाली और आमनी नदी। तो हमने जो भी हमारी उत्तरी हरियाणा की नदियाँ हैं उनको बिल्कुल गहराई से देख लिया है। चलिए पूरे के पूरे वैसे टॉपिक ही आपके कंप्लीट हो रहे हैं। अगेन कि आप टेलीग्राम ग्रुप को ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा। इसके बाद काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका, देखिए 2006 वन नीति के अनुसार राज्य के कितने प्रतिशत भाग पर वन होने चाहिए? वैसे तो 20 प्रतिशत भू भौगोलिक क्षेत्र पर आपके वन होने चाहिए, लेकिन हरियाणा ने सिर्फ माना है कि 10 प्रतिशत पर ही होने चाहिए, इसका एक लक्ष्य रखा गया है। उन्नीस सौ छियासठ की अगर हम बात करें तो तीन दशमलव जीरो नब्बे प्रतिशत भाग पर, लगभग चार से थोड़ा सा कम, इतने प्रतिशत पर थे हमारे भूभौगोलिक भाग पर क्या थे? वन। और 2021 में क्या है, उससे थोड़ा सा कम हो गया है ये। अगर 2021 के अनुसार देखें कि सबसे ज़्यादा वन किस जिले में है तो पंचकूला में है और सबसे कम पलवल जिले में है। तो यह दो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। 2021 में झाड़ियाँ देखें तो 0.36 प्रतिशत जो कि आपके कहाँ पर है, महेंद्रगढ़ में है सबसे ज़्यादा, ठीक है। तो यह आपको ध्यान रख लेना है। 2021 की रिपोर्ट है, पहले कहाँ पर थी आपके गुरुग्राम के अंदर। इसके बाद हम बात करते हैं आपका एक और काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन आकाशवाणी केंद्र के ऊपर। सबसे पहले आकाशवाणी कौन सा आपका रोहतक, कब खोला गया इस डेट को? 8 मई उन्नीस सौ छिहत्तर को। अब कितने हैं आपके? अब है सर इसके अंदर तीन। अभी हरियाणा के अंदर कितने हैं? तीन। दूसरा कौन सा था सर? कुरुक्षेत्र, कब खोला गया? 1991 में, उन्नीस सौ इक्यानवे में। और तीसरा सर हिसार, यह कब खोला गया आपका? उन्नीस सौ निन्यानवे में। तो ये तीन हैं आपका रोहतक, इसके बाद कुरुक्षेत्र और आपका हिसार। और इन तीनों के अंदर काफ़ी फेमस यूनिवर्सिटी भी है। अगर हम बात करते हैं एमडीयू जो कि उन्नीस सौ छिहत्तर में ही बनाई गई थी, कहाँ पर है? कुरुक्षेत्र, आपकी रोहतक के अंदर। कुरुक्षेत्र के अंदर कौन सी है आपकी?
कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी, जो कि इसके खुद के नाम पर ही है। कब बनी थी सर? उन्नीस सौ छप्पन में। क्या ये हरियाणा की पहली यूनिवर्सिटी थी? हाँ, हरियाणा की सबसे पहली यूनिवर्सिटी थी। और हिसार, हिसार को कौन नहीं जानता, जो आपकी चौधरी चरण सिंह यूनिवर्सिटी है वह है। सर यह कब बनी थी? 1970 में यह बनी थी, लेकिन आ, इसका नाम चौधरी चरण सिंह यूनिवर्सिटी कब रखा गया? तो इसका नाम रखा गया था उन्नीस सौ इक्यानवे के आसपास। इतनी बातें हमें पता होनी चाहिए। सर इसके अंदर हिसार एकमात्र दूरदर्शन केंद्र था, हरियाणा में यह अब नहीं रहा। तो हरियाणा के अंदर एकमात्र दूरदर्शन केंद्र कौन सा था? हिसार। कब यह बना था? 2002 में 1 नवंबर को, यानी कि जब हरियाणा का जन्म होता है उसी डेट को। सुषमा स्वराज आ, उस टाइम पर, चलिए अब तो वो स्वर्ग में है, आ, तो उसके उद्घाटन पर गई थी, लेकिन इसको बंद कर दिया गया है। इतनी बातें भी आपको पता होनी चाहिए। हरियाणा की फिल्मी दुनिया का भी एक छोटा सा टॉपिक करेंगे फटाफट से। हरियाणा में बनी गुलाबो फिल्म कब पर्दे पर आई थी? तो उन्नीस सौ सतासी में आई थी। अब थोड़ी सी बात कर लेते हैं हरियाणा की सबसे पहली फिल्म। तो यह एक सबसे पहले हरियाणा में एक लघु फिल्म बनी थी उन्नीस सौ अड़सठ में, जिसका क्या नाम था? धरती। उसके दो साल के बाद एक और फुल, फुल मूवी बनती है जिसका क्या नाम है? हरफुल सिंह जाट जुलानी। ये यहाँ पर जाट शब्द है, जात नहीं जाट जुलानी, इसको थोड़ा सा ठीक कर लीजिएगा। हरियाणा की प्रथम फिल्म की अगर हम बात करते हैं जो कि बिल्कुल सक्सेस रही, आ, सफल रही, तो चंद्रावल उन्नीस सौ चौरासी में। इसमें कभी कभार इसके अभिनेता के बारे में पूछ लिया जाता है, तो जगत जाखड़ जो कि आपके झज्जर डिस्ट्रिक्ट से हैं और उषा शर्मा इसमें अभिनेत्री का रोल करती हुई आपको नजर आएंगी। लाडो फिल्म आई थी 2000 के अंदर और यह राष्ट्रीय, जो आपका नेशनल स्तर है, राष्ट्रीय स्तर पर पहली एक ऐसी फिल्म बनी जिसने पुरस्कार जीता। और यह कौन सा पुरस्कार था? सैंतालीसवां राष्ट्रीय पुरस्कार। चंद्रावल की अगर हम बात करते हैं तो इससे जुड़ी जानकारी क्या है कि इसके एक तो गीत सबसे फेमस हुए थे जो कि आज भी हैं। सर ये कब बनी थी? उन्नीस सौ चौरासी के अंदर इसको बनाया गया था। सर क्या ऐसी फिल्में दोबारा नहीं बन पाई? नहीं, हरियाणा के अंदर ऐसी फिल्में नहीं बन पाई, ये रियलिटी है। इसके बाद हमारे कुछ पाँच सात क्वेश्चन और रहते हैं, इसी के अंदर इंक्लूड कर दिए, तो फटाफट से देखते हैं। हरियाणा का एक जो जब गठन हुआ, कितन कब हुआ था? उन्नीस सौ छियासठ में। तो उस टाइम पे कितने जिले थे? सात जिले थे। सर याद कैसे रखेंगे? देखिए घर जम्मू कश्मीर में, यानी कि G H A R J K M, G Gurugram, H Hisar, A Ambala, R Rohtak, J Jind, K Karnal और एम महेंद्रगढ़। तब ये सात थे। सर इन सात में से सबसे बड़ा कौन था? तो इन सात में से सबसे बड़ा उस टाइम पे था हिसार, लेकिन अब कौन सा है? तो अब है आपका सिरसा। सर ऐसा क्यों? क्योंकि हिसार से भाई डिस्ट्रिक्ट निकाल तो दिए, भिवानी निकाल तो दिया। अगर हम बात करते हैं उस टाइम पे सबसे छोटा कौन सा था? जींद। और अब सबसे छोटा कौन सा है क्षेत्रफल में? आपका फरीदाबाद। इतनी बातें आपको पता होनी बहुत ज़रूरी है। सात थे, लेकिन सात से बाईस कैसे हुए? तो इसके ऊपर अगेन मैं यही कहूँगा कि एक बहुत ही प्यारी वीडियो बना रखी है, फ्री हरियाणा का कोर्स है, उसमें दूसरी तीसरी वीडियो उसको देख लेना, ट्रिक के सहायता से भी आपको करवा रखी है। अब कितने जिले हैं सर? बाईस। बाईस में सबसे आखिर में कौन सा बना? तो वह बना आपका चरखी दादरी। कब बना था सर ये? काफ़ी इंटरेस्टिंग डेट है ये भी, सोलह ग्यारह सोलह, सोलह नवंबर दो हज़ार सोलह को। ठीक है।
उस टाइम पे मंडल कितने थे? चार। अब कितने हैं? छः। चार कौन से थे? चार तो आपके यही हो गया जी एच ए आर, इसके बाद के एफ और जोड़ देना, करनाल और फरीदाबाद। अब ये छः मंडल हो चुके हैं। सर जो ये दो मंडल आपने एक्स्ट्रा बताया कब जोड़ेंगे? तो आपका फरवरी 2017 में, फरवरी 2017, 2017 डेट याद रख लीजिएगा। चलिए, और 2017 में आपका जो कैरोसिन तेल है, जो आपका मिट्टी का तेल है, उसको भी बंद कर दिया गया था। तो इसके बाद हम बात करते हैं हरियाणा में एक नवंबर को, यह क्वेश्चन काफ़ी इंटरेस्टिंग है, एक नवंबर को कितने जिले बने? तो सात तो पहले ही बन गए थे, चार जिले एक नवंबर उन्नीस सौ नवासी को बनाए गए, तो इस वजह से कुल मिलाकर ग्यारह जिले बने हैं। तो सात तो ये और चार जिले आपके यमुना, कैथल, पानीपत और रेवाड़ी। तो उस वीडियो में मैंने बिल्कुल अच्छे तरीके से सब कुछ करवा रखा है, उसको एक बार आप देख लीजिएगा। इसके बाद बात करते हैं कि हरियाणा में सबसे आखिरी जिला कौन सा बना है आपका? चरखी दादरी, जो कि मैंने आपको बता ही दिया। चार जिले एक साथ कब बने? उन्नीस सौ नवासी में। और पानीपत एक ऐसा जिला है, एकमात्र ऐसा जिला है हरियाणा के अंदर जो पहले बना, कब बना? उन्नीस सौ नवासी में, लेकिन इसको दोबारा से फिर करनाल में शामिल कर दिया गया और फिर दोबारा से इक्यानवे बानवे के आसपास तो इसको अलग से एक जिला बना दिया गया। तो यह डेट आपको याद रख लेनी है। तो चलिए I hope तो चलिए I hope कि आपको video, teaching style, method, content, PDF वगैरह बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। बिल्कुल एक डाउन, एक रूट्स पर जाकर समझाने की कोशिश करते हैं the teachers के होनहार टीचर्स। आ, तो I think आपको टीचिंग स्टाइल और यह सब कुछ पसंद आया ही होगा। तो आज इस वीडियो में हमने जितनी भी जानकारी एक दूसरे के साथ डिस्कस की है, तो सबसे पहले इसकी जो आपको पीडीएफ मिलेगी वह मिलेगी आपको Telegram ग्रुप पर। दूसरी बात, जो आपको पीडीएफ नहीं मिलती तो Telegram ग्रुप्स के अंदर ही हमने हमारे कॉन्टैक्ट्स दिए हुए हैं, तो आप उनको विजिट कर लिया करो और पीडीएफ आप ले लिया करो, तो वहाँ से आपके साथ पीडीएफ शेयर कर दी जाएगी। काफ़ी सारे कैंडिडेट पूछते रहते कि सर वो नोट्स, वो पीडीएफ, वो वीडियो। हाँ, तो अगर आपको कभी लगे कि मुझे नहीं मिल रहा तो कॉन्टैक्ट्स किस वजह से हैं, वो आपके लिए ही है, आपकी सुविधा के लिए ही है, तो आप बेझिझक, काफ़ी सारे कैंडिडेट लेते भी हैं, तो अगर आपको नहीं पता तो आप ले सकते हैं, ठीक है। इसके मैं बाद बात करता हूँ कि जो इस वीडियो में हमने डिस्कस किया इंपॉर्टेंट वीडियो, एक तो आपको हरियाणा अगर आप देखना चाहते हैं कि फ्री कोर्स है इसी यूट्यूब चैनल पर, बिल्कुल वीडियो नंबर एक से, मतलब कि जब हरियाणा मांग, हरियाणा के लिए अलग राज्य की मांगें उठी, कब बना, क्यों बना, कैसे बना, क्षेत्रफल वगैरह सब कुछ उस वीडियो में इंक्लूडिंग है। दूसरा, काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स भी हमने डिस्कस किए हैं अलग अलग वीडियोज़ में। हाँ, सबसे पहले मैं आपको एक छोटा सा टॉपिक करवा देता हूँ जिसका मैंने आपके साथ प्रॉमिस किया था, हरियाणा करंट अफेयर का, जो आपके चार अब की बार हरियाणा से पद्मश्री अवार्ड मिले हैं, तो किन किन को मिले हैं तो ध्यान रखिएगा। एक तो महावीर गुड्डू जी हैं आपके, महावीर गुड्डू कला क्षेत्र में। दूसरा आपके आपके डॉक्टर हरिओम है, हरिओम कृषि क्षेत्र में। और एक हैं आपके जो जिसके बारे में मैंने बात की थी सुखविंदर, यह है आपके सिरसा से कृषि आपके सामाजिक क्षेत्र में। और एक और है आपके जिनको आपका साइंस एंड टेक्नोलॉजी में मिला है, उनका देखिए जो उनका नाम है उसमें राम नाम आता है स्टार्टिंग में ही, राम। जस्ट आप उस राम को पकड़िएगा और याद रखिएगा कि राम को, भगवान राम को आज साइंस भी स्वीकार कर चुके हैं, तो इनको साइंस में ही, इनको विज्ञान में ही मिला है। तो चार लोग हैं ये, वैसे इसके ऊपर एक अलग से वीडियो भी बना रखी है। इनको मिला है किसमें, विज्ञान में। और गुरविंदर को मिला है आपका सामाजिक में। हरिओम को, हरिओम देखिए हरिओम का नाम लेता है हरे एक किसान, तो किसान कृषि क्षेत्र में मिला है हरिओम को। और चौथे हैं आपके महावीर गुड्डू, गुड्डू गुड्डू गुडिया, आपने गुड्डू गुडिया का खेल कौन दिखाते हैं, कलाकार, तो कला के क्षेत्र में इनको मिला है। तो ये चार चीज़ें थी जो कि आपको याद रख लेनी है। चलिए चलते चलते मैं आपको यही कहना चाहूँगा कि सबकी सिचुएशंस एक जैसी नहीं होती। हो सकता है कि इस वीडियो में बहुत सारा डेटा ऐसा है कि जो लोगों को बिल्कुल 99% पहले ही पता हो। हो सकता है कि बहुत सारे लोगों को कुछ डेटा 50% का पता हो, कुछ नहीं। तो हो सकता है कि आपको सिर्फ 10% डेटा का, 20% डेटा का पता हो। तो कंपैरिजन किसी के साथ मत कीजिएगा। हर एक दिन पढ़ना है, आराम आराम से पढ़ना है, क्योंकि यह एक दो दस दिन की तो कोई दौड़ नहीं। हो सकता है कि एक दो तीन साल भी लग जाएँ। तो आप जिस भी एग्ज़ाम के लिए प्रिपरेशन कर रहे हो, सीईटी के लिए कर रहे हो, HTET के लिए कर रहे हो, सीईटी मेंस के लिए कर रहे हो, या हरियाणा के अंदर जितने भी एग्जाम्स होते हैं, हरियाणा पुलिस वगैरह जितने भी एग्जाम्स होते हैं जहाँ पर हरियाणा gk आती है, तो यह ऐसा तो है नहीं कि एक बार ही वीडियो देखी जाएगी, तो बार बार वीडियो देखी जाएगी। तो इसी वजह से मैं यही बोलता हूँ कि कुछ डेटा ऐसा होता है कि जो बिल्कुल फिक्स है, जो हरियाणा के सात ज़िले बने, क्या वो अब आठ हो सकते हैं? नहीं, सात ही बने थे, तो क्यों ना इनको अच्छे तरीके से किया जाए। मंडल कितने थे? चार थे स्टार्टिंग में उन्नीस सौ छियासठ में, तो क्या अभी कम ज़्यादा हो सकते हैं? भाई बाद में बढ़ सकते हैं, लेकिन उनको कैसे आप दस कर दोगे जब पहले ही चार थे। तो जो डेटा फिक्स है, जो इतिहास बन चुका है, उसको अच्छे तरीके से याद कर लिया करो। ट्रिक्स हैं, इसी यूट्यूब चैनल पर हैं, कहीं से भी पढ़ो। हम यह नहीं कहते कि आप हमेशा हमारे साथ ही पढ़ो, हम ही एकमात्र टीचर हैं, नहीं, हम भी टीचर हैं। हम ऐसा बोलते हैं आप कहीं से भी पढ़ सकते हो। बहुत सारे यूट्यूब चैनल्स हैं, कोचिंग्स हैं, और हर एक इंसान ऑलमोस्ट बिल्कुल अच्छे तरीके से करवाता ही है। हाँ, टीचिंग स्टाइल सबका अलग-अलग हो सकता है। हम यही बोलते हैं कि अगर आपको टीचिंग स्टाइल, मेथड, कंटेंट वगैरह अच्छा लगता है तो आप आ जाया करो, फ्री ऑफ कॉस्ट सब चीज़ें हैं, देख लिया करो इसमें कौन से आपके पैसे लग रहे हैं। आपको पीडीएफ चाहिए, कुछ भी चाहिए, ग्रुप ज्वाइन कर लो। सबकी सिचुएशंस अलग-अलग होती है, तो इस वजह से यह भ्रम मत पा लेना कि पड़ोसी को पता है कि पड़ोसी ही नौकरी लग गया, मैं नहीं लगूंगी या फिर मैं नहीं, मैं नहीं लगूंगा। मेहनत करते रहो, सही जगह सही समय मेहनत कर लो, सरकारी नौकरी भी मिलेगी, बच्चे भी आपके होनहार होंगे और उनको भी आप अच्छे तरीके से गाइडेंस दे पाओगे। हाँ, एक चीज़ का ध्यान रखिएगा कि कभी भी एक होता है खुद को खुद के ऊपर गर्व करना कि हाँ मैं बिल्कुल नॉर्मल से बैकग्राउंड से चला था या फिर चली थी, आज मैंने कुछ ठीक ठाक सा कर लिया। दूसरा होता है घमंड कि भाई मैंने तो पता नहीं क्या पा लिया, वो तबका वहीं का वही है। तो यह मत कभी कभी भी मत कीजिएगा, क्योंकि वही बोलते हैं कि बहुत बुरी बातें होती हैं ये, पता नहीं क्या से कितनी भी कुछ भी हो सकता है कि अगर आज आप घमंड में आ जाते हो, पता नहीं, क्योंकि वही बोलते हैं ना हरियाणा के अंदर कि हाई लग गई या फिर कुछ और हो गया, तो वह सब चीज़ें एक्चुअल में होती है कि अगर आज आप घमंड करोगे तो कहीं ना कहीं से आप एक टाइम ऐसा आ जाएगा कि आपको किसी और के सामने रिक्वेस्ट भी करनी पड़ेगी, हाथ भी जोड़ने पड़ेंगे, आपके लिए नहीं तो बच्चों के लिए से किसी के लिए तो कुछ भी। तो आप कहने का जस्ट मतलब इतना ही है कि खुद पर गर्व कीजिए, खुद की फैमिली को के लिए मतलब ऐसा बन जाए कि वो भी गर्व कर सके कि जब आप गली से चले तो ऐसा बोले कि भाई वो मेरा लड़का है और ये वो कर रहा है, अच्छा काम कर रहा है। पड़ोसी भी आपको ऐसा ही बोले, चलिए पड़ोसी तो बोले या ना बोले, लेकिन आप खुद से भला कर पाओ और एक जिम्मेवारी भी खुद कर उठा के चलेगा आगे फ्यूचर में कि जब भी आप कुछ भी बन जाओगे तो अगर आप डोनेट कर सको, डोनेट का मतलब जस्ट पैसों से नहीं होता, डोनेट का मतलब आप, आपका कीमती टाइम भी होता है कि आप डोनेट कर सको कि आपका कीमती टाइम, पैसे, कपड़े या फिर कहीं पर भी अगर किसी का फ्यूचर बन सकता है तो जस्ट वही इतना ही मैं कहना चाहूँगा। और ख़ुद को कभी भी डीमोटिवेट या दूसरों से कम मत आंकिएगा, क्योंकि बहुत एक लंबी रेस है ये। ये ऐसा नहीं कि आपने जस्ट किसी को मान लिया कि बस वही है, मैं नहीं हूँ। तो हर एक दिन पढ़िए, आराम आराम से पढ़िए और ख़ुद पर एक थोड़ा सा रखिए, विश्वास रखिए, चीज़ें मिलेंगी, बेहतरीन तरीके से आपको चीज़ें मिलेंगी। तो चलिए आपके सपनों को सलाम, बहुत डेटा है, पढ़ सकते हैं आप। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो।